दोस्तों, हम हमेशा से इतिहास, विज्ञान, अंतरिक्ष और साहित्य के साथ साथ हर फील्ड के रहस्य को मद्देनजर रखते हैं। लेकिन जब बात आती है गणित की तो हमें कोई भी रहस्य समझ में नहीं आता है। अगर आप किसी आम इंसान से पूछेंगे कि मैथ्स क्या है तो वो आपको अलग अलग जवाब देगा, जैसे मैथ्स किसी संख्या को कैलकुलेट करने का तरीका होता है या मैथ्स हमें स्कूल में पढ़ाई जाती है ताकि हम गुणा भाग करना सीख सकें या आविष्कार करना सीख सकें। लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या मैथ्स यहीं तक सीमित होती है? हरगिज नहीं, बल्कि गणित तो एक ऐसा सब्जेक्ट है जो शून्य से शुरू होता है और अनंत तक जाता है। और इसी गणित में एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसके अंदर पूरा ब्रह्मांड समाया हुआ है, और वो कॉन्सेप्ट है पाई का। ये वही पाई है जिसके इस्तेमाल से हम लोग सर्कुलर शेप मेजरमेंट करते हैं। लेकिन वास्तविकता ये है कि पाई अपने अंदर जितने रहस्यों को छुपाए हुए है उतने रहस्य तो शायद विज्ञान में भी मौजूद नहीं होंगे। लेकिन ये रहस्यमयी नंबर अचानक से प्रकट कैसे हुआ और पाई की वैल्यू बाईस बटे सात ही क्यों होती है? आज के इस वीडियो में हम लोग पाई से संबंधित सारे इतिहास को खंगालने वाले हैं और इस रहस्य की जड़ का पता लगाने वाले हैं। तो बिना वक्त जाया करे चलिए शुरू करते हैं संपूर्णता से भरे आज के इस एपिसोड को। तो कहानी शुरू होती है आज से तकरीबन 7000 साल पहले, जब इंसानों ने पहियों की खोज की थी। अगर विज्ञान की माने तो उस वक्त हम लोगों ने सीखते सीखते ट्रायल एंड एरर कर करके एक परफेक्ट सर्कुलर पहिए की रचना की थी, जो पुरानी थ्योरी के हिसाब से सही भी लगता है। लेकिन जब एक बार मैथमेटिकली नंबर्स की मदद से हर एक रिसर्च को बहुत डीपली किया जाने लगा, तब हमें पता चला कि चीजों को इस तरह से बनाना कोई इत्तेफाक नहीं हो सकता था। उदाहरण के लिए प्राचीन समय में जो परफेक्ट पहिए बनाए गए थे उनमें जिस मेजरमेंट और नंबर्स का इस्तेमाल हुआ था, उन्हीं सेम नंबर्स का पैटर्न गीजा के पिरामिड समेत विश्व की कई विकसित सभ्यताओं के आर्किटेक्चर में भी देखने को मिला था, जिससे वैज्ञानिकों को ये तो समझ में आ गया था कि ये महज एक इत्तेफाक नहीं हो सकता है कि सारे पुराने आर्किटेक्चर में वो एक संख्या ही निकलकर सामने आई, और वो सब समझ गए कि इस संख्या में हो ना हो कोई बहुत बड़ा राज छिपा हुआ है। और जैसा कि आप सभी लोग समझ ही गए होंगे कि वो इरेशनल नंबर था बाईस बटे सात का, जिसे हम लोग पाई के नाम से भी जानते हैं। आप में से ज्यादातर लोग सोचते होंगे कि पाई की वैल्यू आखिर बाईस बटे सात ही क्यों होती है, कोई और क्यों नहीं? तो इस पैटर्न में ही उसका जवाब मिलता है। वैज्ञानिकों ने जितने भी परफेक्ट सर्कल्स को ऑब्जर्वेशन में लिया था उसमें उन्होंने देखा था कि उनके स्ट्रक्चर का रिलेटिव नंबर हर बार बाईस अपॉन सात या उसके इक्विवेलेंट ही आ रहा था। और जब बार बार कैलकुलेशन करने पर भी इस संख्या में कोई मुख्य बदलाव नहीं हुआ तो पाई को मॉडर्न वर्ल्ड में मौजूद ये वैल्यू दे दी गई। पाई का सिंबल भी ग्रीक भाषा से लिया गया है, यानी कि जिस सिंबल को हम लोग पाई के फॉर्म में डिनोट करते हैं वो एक्चुअली ग्रीक अल्फाबेट का सोलहवां अक्षर होता है। हालांकि जितना हैरान लोगों को बाईस बटे सात की डिजिट करती है, उससे कहीं ज्यादा आश्चर्यजनक इसका डेसिमल फॉर्म है, जो कि निकल कर आता है तीन point one four two eight five seven one four और भी ना जाने कितनी ही अनंत डिजिट्स। पाई को लेकर ऐसा कहा जाता है कि पाई उस पूरे ब्रह्मांड को रिप्रेजेंट करता है, और सही मायनों में देखा जाए तो मैथमेटिकली इससे ज्यादा संपूर्ण कोई वैल्यू सुनाई नहीं देती है। एज ए डिजिट भले ही पाई का कोई अंत ना हो, पर इसी रूप में ये ब्रह्मांड की हर एक चीज को अपने अंदर जोड़ कर रखती है। जिनका मैथ से थोड़ा भी वास्ता रहा होगा वो इस बात को जानते होंगे कि नंबर वैल्यू में ऐसी कई डिजिट्स होती हैं जो डिवाइड होने के बाद डेसिमल में पहुंच जाती है, और डेसिमल में पहुंचने के बाद सात, आठ या फिर बारह डिजिट में जाकर वो पूरी तरह से डिवाइड भी हो जाती है। लेकिन पाई एक ऐसी इरेशनल वैल्यू है जिसका लिटरली कोई अंत नहीं है। फिर चाहे आप डेसिमल के आगे करोड़ों डिजिट ही क्यों ना लगा दें, ये करोड़ों का नंबर भी हमने हवा हवा में नहीं दिया है, बल्कि इसके ऊपर भी एक प्रॉपर रिसर्च की गई थी। वैज्ञानिकों को हमेशा से इस बात की जिज्ञासा रही है कि पाई का अंत आखिर कहाँ होता होगा, और अपनी इसी जिज्ञासा को शांत करने के लिए उन्होंने इतिहास में कई बार इसे ढूँढने की कोशिश की है। शुरुआत में तो इस पूरे प्रोसेस को मैनुअली ही किया जाता रहा था, लेकिन विकास की आधुनिकता के बाद जब से कंप्यूटर आ गए तब से ये कोशिश हमेशा से बरकरार रही है कि शायद जो काम हम इंसान नहीं कर पाए हैं वो कंप्यूटर कर ले जाए। इसी कोशिश के अंतर्गत जब एक सुपर कंप्यूटर में एक नेवर एंडिंग कोड लिखा गया जो पाई को लगातार तब तक डिवाइड करता जा रहा था जब तक कोई डेफिनेट वैल्यू ना मिल जाए। इस प्रयास से वैज्ञानिकों को संभावना थी कि शायद इस बार दुनिया की सबसे पावरफुल मशीन की मदद से इस रहस्य से पर्दा उठ जाएगा, लेकिन उनकी हैरानी का ठिकाना नहीं रहा जब उनके द्वारा बनाया गया सुपर कंप्यूटर डेसिमल के बाद फाइव ट्रिलियन डिजिट तक पहुँच गया और फिर भी खत्म नहीं हुआ। जी हाँ, जरा कल्पना करके देखिए, अपने सामने जब हमें एक ट्रिलियन में एक के आगे बारह ज़ीरो दिख जाते हैं तो हम बौखला जाते हैं, लेकिन यहाँ तो एक सुपर कंप्यूटर फाइव ट्रिलियन डिजिट तक चला गया था और उसके दम तोड़ने के बावजूद पाई का अंत नहीं हुआ। यह है ब्रह्मांड की उस अद्वितीय संख्या की ताकत। हमने जब आज का ये वीडियो शुरू किया था तब हमने आपसे कहा था कि पाई इस पूरे ब्रह्मांड को अपने अंदर समेट के रखता है और ब्रह्मांड का सारा हिसाब किताब इसे एक संख्या के अंदर मौजूद है। तो अब हम आपको इस सेंटेंस के पीछे का सबूत देने वाले हैं। स्पेस, जहाँ बड़ी से बड़ी कैलकुलेशन और बड़े से बड़ा फॉर्मूला भी गलत हो जाता है, वहाँ पाई की वैल्यू से निकाली गई मैथमेटिकल डिजिट कभी गलत नहीं होती है। एग्जाम्पल के लिए जब वोयेजर स्पेसक्राफ्ट धरती से काफी दूर चला गया था तो उसकी डिस्टेंस को फाइंड आउट करने के लिए वैज्ञानिकों ने जब पाई की वैल्यू का सहारा लिया और फॉर्मूले में वैल्यू को रखकर डिस्टेंस निकाली तो स्पेसक्राफ्ट की एक्चुअल डिस्टेंस जो उसके सेंसर में बताई जा रही थी और इंसानों द्वारा कैलकुलेट की गई डिस्टेंस में सिर्फ और सिर्फ ढाई इंच का फर्क आया था। जरा सोचिए, धरती से अरबों किलोमीटर दूर कोई स्पेसक्राफ्ट घूम रहा है और उसकी डिस्टेंस का एग्जैक्ट माप हमने धरती से ही लगा लिया है। क्यों? क्योंकि हमारे पास एक जादुई संख्या मौजूद है जो कभी गलत साबित हुई ही नहीं है। इससे बड़ी हैरानी की बात तो ये थी कि वो स्पेसक्राफ्ट जो इस समय हमारी धरती से इतना दूर मौजूद है, उसकी सरकमफ्रेंस या उस स्पेसक्राफ्ट की धरती से दूरी को कैलकुलेट करने में पाई की डेसिमल के बाद की सिर्फ पंद्रह डिजिट का ही इस्तेमाल किया गया है। और सोचिए, जब महज पंद्रह डिजिट में ही इतनी बड़ी डिस्टेंस का काम हो गया है तो वो फाइव ट्रिलियन डिजिट जो हमारे सुपर कंप्यूटर ने निकाली है उसमें तो पता नहीं कितने ब्रह्मांड समा जाएँगे। अब ब्रह्मांड की बात आई है तो चलिए ब्रह्मांड की ही बात कर लेते हैं। तो कुछ थ्योरेटिकल फिजिसिस्ट ये मानते हैं कि अगर हम लोगों को ब्रह्मांड की एग्जैक्ट मेजरमेंट की नॉलेज हो या हमें उसका थोड़ा सा भी अंदाजा हो तो हम पाई की डेसिमल वैल्यू की मदद से उसका पूरा मेजरमेंट निकाल सकते हैं। और जहाँ हमें धरती से वोयेजर की दूरी का पता लगाने में पंद्रह डिजिट का काम लगा था, वहीं ये जाने माने थ्योरेटिकल फिजिसिस्ट बताते हैं कि हमें इस पूरे ब्रह्मांड को नापने में पाई के डेसिमल के बाद की सिर्फ उनचालीस यानी थर्टी नाइन डिजिट्स का ही काम लगेगा और सिर्फ और सिर्फ इतने से नंबर में हम इस पूरे ब्रह्मांड को समेट लेंगे। इसके अलावा ये फैक्ट जानकर तो मुझे और भी ज्यादा हैरानी हुई थी कि पाई की थर्टी डिजिट का इस्तेमाल करके हम लोग जिस संख्या को निकालेंगे, उसमें और ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स के एक्चुअल साइज़ में एट मैक्स सिर्फ़ और सिर्फ़ एक हाइड्रोजन के एटम जितना ही डिफरेंस आएगा। यानी कि एक ऐसी वैल्यू जिसको इतने बड़े नंबर के सामने कैलकुलेट करना भी लगभग नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल कहा जाएगा। पिछले कुछ दशकों में लोगों के बीच पाई को लेकर क्रेज काफ़ी बढ़ गया है और इसी क्रेज के चलते हर साल चौदह मार्च को ठीक एक बजकर उनसठ मिनट पर pi day मनाया जाता है और इसके मनाए जाने के पीछे का भी बड़ा सिंपल सा लॉजिक है। अगर आप पाई की डिजिट को थोड़ा सा भी ध्यान से देख लें तो जिनको अभी भी समझ में नहीं आया है, उनको थोड़ा सा विस्तार से समझा देते हैं। दरअसल अगर आप पाई की शुरुआती फाइव डेसिमल तक की वैल्यू को देखेंगे तो आपको नंबर मिलेगा three point one four one five nine और अब अगर इसी नंबर को आप लोग टाइम जोन में कन्वर्ट करेंगे तो ये निकल कर आता है तीसरे महीने की चौदह तारीख को एक बजकर उनसठ मिनट का समय। और चूँकि साल का तीसरा महीना मार्च का होता है तो यहीं से ये बात क्लियर हो जाती है कि आखिर स्पेसिफिकली इसी डेट और इसी टाइम के साथ pi day को क्यों मनाया जाता है। इसके अलावा इस pi day के साथ विज्ञान की दो सबसे बड़ी हस्तियों का भी बहुत बड़ा रिलेशन है, जहाँ चौदह मार्च 1879 के दिन मशहूर एस्ट्रोफिजिसिस्ट albert einstein का जन्म हुआ था और नए युग के विज्ञान का सूर्योदय हुआ था। तो वहीं 14 मार्च 2018 के दिन stephen hawking की मृत्यु भी हुई थी और विज्ञान के सबसे महान युग का अंत भी हो गया था। अब भले ही ये तारीख किसी तरह का संजोग हो, पर जो भी कहो ये इत्तेफाक है बड़े कमाल का। जैसे जैसे हम अंतरिक्ष में और ज़्यादा प्रगति करते जा रहे हैं तो हमें इस बात का एहसास और अधिक हो रहा है कि पाई की वैल्यू के बिना मनुष्य का विकास ठीक उसी तरह होता जैसे पानी के बिना ज़िंदगी, यानी हर पल दुश्वार। आज आप चाहे जिस ओर भी नज़र घुमाकर क्यों ना देख लें, आपको हर जगह सर्कल और सिलेंडर ही देखने को मिलेंगे और जहाँ आकार है, जहाँ ब्रह्मांड है, वहाँ साथ ही साथ पाई भी उसके अस्तित्व के लिए मौजूद है। तो दोस्तों जाते जाते हम इस वीडियो की भरपूर रिक्वेस्ट करने के लिए अपने सब्सक्राइबर सोरेश रॉय की डेडिकेशन को भी एक शाउट आउट देना चाहेंगे, जिन्होंने इतनी डेडिकेशन के साथ अकेले दम पर लगभग पिछले एक महीने से हर वीडियो के कमेंट सेक्शन में इस वीडियो की डिमांड की। तो उनकी इस लगन को देखते हुए हम भी अपने आप को रोक नहीं पाए और हमें अंत में उनकी खिदमत में ये पेश करना ही पड़ा। वैसे क्या आपकी भी किसी वीडियो को लेकर कोई डिमांड है? अगर हाँ तो हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहे, मस्त रहे, हँसते रहे, भगवान करे आप सभी का दिन शुभ हो।